नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Special Marriage Act 1954। इसका क्या मतलब है अभी समझाता हूं आपको। अभी एक चीज छोटी सी यहां पर जाने से पहले एक छोटी सी चीज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि आपको पता है कि हिंदुओं में जो शादी होती है वो किस एक्ट के अकॉर्डिंग होती है। तो हिंदुओं की जो शादी होती है वो हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंग होती है। और जो मुस्लिम है, मुस्लिम की जो शादी होती है, मुस्लिम्स में जो शादी होती है वो कैसे होती है, मुस्लिम पर्सनल लॉ के अकॉर्डिंग होती है। तो यहाँ पर भारत में क्या है कि जो मान्यता है अपने अपने धर्म में उसके अकॉर्डिंग स्थान दिया गया है कानून में उनको कि भाई आप अपने रीति रिवाज के अकॉर्डिंग शादी कर लीजिए। अब सपोज करिए कि मानिए कोई ए कोई व्यक्ति, कोई बी कोई व्यक्ति, ये अगर मुस्लिम है, ये मुस्लिम है, एम लिख लेता हूँ इसके ऊपर, ये अगर मुस्लिम है और बी ये मैं कहूँ कि मैं कोई सिख है, कोई हिंदू है, तो यहाँ पर अगर इन दोनों में अगर शादी होनी हो तो इन दोनों के लिए क्या प्रावधान है? मतलब दो अलग-अलग धर्म के लोग आपस में शादी करना चाहते हैं तो उनके लिए कौन सा कानून है? तो वो वाला कानून है विशेष विवाह अधिनियम 1954। ये इस कानून के तहत Special Marriage Act 1954 के तहत जो है वो शादी की जाती है दो अलग-अलग धर्म के लोगों में, दो अलग-अलग जातियों के लोगों में, तो इसके तहत होती है। तो आज क्यों इसकी चर्चा कर रहे हैं? क्योंकि अभी इसके ऊपर चुनौतियां दी गई हैं कोर्ट के अंदर कि भाई इसमें कुछ सुधार करिए। कोर्ट में कहा गया है कि इसके अंदर सुधार करिए। अभी उन्हीं चीजों को हम पढ़ने वाले हैं कि इसमें दिक्कत क्या है और कौन इसको सुधार करने की मांग कर रहे हैं। चलिए, अभी फिलहाल क्या हुआ है, Supreme Court के अंदर इंटरफेथ जो मैरिज एक्ट जो आपने भी पढ़ा है ना, special marriage act, interfaith marriage के नाम से ज्यादा जाना जाता है इसको, यानी जो ये SMA 1954 है, इसको चैलेंज किया गया है Supreme Court में, क्योंकि इसके अंदर कुछ प्रावधान है उनको चेंज करने की मांग की जा रही है। क्या उनको आ, मतलब कि कौन उनको मांग कर रहा है कि उनको सख्त करिए या फिर थोड़े ढीले करिए, कैसी उनकी मांग है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। वैसे 2021 में काफ़ी टाइम से इसमें प्रावधानों को रद्द करने की याचिकाएं चल रही हैं कि आप इन प्रावधानों को कम करिए, इससे बहुत ज़्यादा खतरा हो रहा है। खैर अभी बात करेंगे। चलिए थोड़ा सा हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। SMA 1954 यानी Special Marriage Act 1954 के बारे में बताते हैं कि ये दो धर्म, दो जाति के जो लोग हैं वो आपस में शादी करना चाहते हैं तो उनको एक कानून कानून की मान्यता प्रदान करता है ये वाला एक्ट। अच्छा, साथ ही साथ दो व्यक्ति जो हैं वो अगर उनको कानूनी मान्यता चाहिए, वही सेम बात हो गई कि इस एक्ट के तहत वो अपनी शादी को कानूनी रूप दे सकते हैं। और यहाँ पर इस कानून के तहत 1954 एक्ट के तहत, विशेष विवाह अधिनियम 1954 के तहत यहाँ पर किसी भी धर्म की रीति रिवाज की जरूरत नहीं पड़ती। और इस कानून में, इस एक्ट के अंदर क्या है, इसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध सभी के सभी जो लोग हैं वो विवाह कर सकते हैं।
और इस अधिनियम में जो केवल धर्म के लिए नहीं, ये जातियों के लिए भी होता है। क्लियर? यहाँ पे जो इंटरकास्ट मैरिज करना चाहते हैं तो वो इसी एक्ट के तहत उनको कानूनी, उनकी शादी को कानूनी रूप दिया जाता है। अब क्या है याचिका, इसके बारे में चर्च, चर्चा करते हैं। फिलहाल एक बार तो मैं अपने इस पेन का कलर चेंज कर लूं तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ चल नहीं रहा है रेड के ऊपर। अच्छा, ध्यान से सुनना क्या बात है। देखिए, SMA यानी Special Marriage Act की एक सेक्शन है 5। अब किसी को अगर शादी करनी हो तो क्या कहता है सेक्शन 5 कि आप पहले जो है इच्छित व्यक्ति जो है जो शादी करना चाहते हैं वो सूचना दें। आप एक सूचना दीजिए कि आपको शादी करनी है, आपको वहां पर हमें बताना होगा, एक नोटिस देना होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। फिर एक सेक्शन सिक्स, एक सेक्शन 6 आता है, SMA में सेक्शन 6 है, उसका क्लोज 2 है। उसमें यह कहा गया है कि आपने अगर कोई शादी का मतलब आपने नोटिस दे दिया कि आप शादी करना चाहते हैं, आपका जो नोटिस है वो जो मैरिज ऑफिसर, मैं मैरिज ऑफिसर है उस ऑफिसर के ऑफिस में एक जगह पर लगाया जाएगा कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति इस पर्टिकुलर महिला से शादी करना चाहता है। वो एक नोटिस जो है वो उस ऑफिसर के जो मैरिज ऑफिसर है उसके ऑफिस में कहीं ना कहीं वो लगा हुआ होगा, वो चिपका हुआ मिलेगा। समझ रहे हो इस एक्ट का यहां पर हो गया, इस एक्ट, ये सेक्शन ये बोल रहा है। फिर इसी में Special Marriage Act के सेक्शन 7 के क्लोज 1 में ये बात बोली गई है कि भाई यहां पर एक पोस्टर लगा दिया कि भाई इसमें लिख दिया कि ए जो व्यक्ति है वो बी महिला से शादी करना चाहता है, ये नोटिस लगा हुआ है मैरिज ऑफिसर के ऑफिस के अंदर। अब यहां पर सेक्शन 7 क्या बोल रहा है कि अगर किसी व्यक्ति को आपत्ति है 30 दिन के अंदर अंदर वो बताए कि भैया हमें इस इन दोनों की शादी के ऊपर आपत्ति है, ये शादी नहीं होनी देनी चाहिए। अगर आपत्ति है तो आप बताइए, अगर आपत्ति नहीं है तो सेक्शन सेवन, सेक्शन 7 के क्लोज 2 के अंदर ये विवाह संपन्न माना जाएगा कि हाँ इन दोनों की शादी हो गई है। तो एक तो ये चीज। अब यहां पर दिक्कत क्या आ रही है? दिक्कत यही है, सेक्शन 6 और सेक्शन 7 ही दिक्कत है कि आप तो एक तरीके से हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो लोगों को बता रहे हैं, भाई हमारी निजता का क्या हुआ, हमारी प्राइवेसी का क्या हुआ, हमारी आज़ादी का क्या हुआ? आप तो लोगों को बता रहे हैं कि इनकी शादी होने वाली है, किसी को आपत्ति है तो आ जाओ भाई, यहाँ पर तो हमारी शादी में या फिर हमारे आने वाले टाइम में हमें हमें पहचान कर हमें तंग किया जाएगा। ऑब्वियसली ऐसा होता है कि जो इंटर मैरिज, जो इंटरफेथ जो मैरिज होती हैं, जो धर्म में एक दूसरे के धर्म में शादी की जाती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा एक विवादास्पद विषय है, काफ़ी टाइम इसके ऊपर बहस हो भी रही है। अभी आने वाले इसी वीडियो में मैं आप लोगों को बता रहा हूं। तो ये कह रहे हैं कि अगर आप लोगों को ऐसे बताएंगे, ऐसे नोटिस लगा लगा के आप लोगों को बताएंगे भाई इनकी मैरिज हो रही है, ये अलग अलग धर्म से हैं, अगर आपको दिक्कत नहीं है तो बताइए, तो इससे तो हमारी प्राइवेसी का उल्लंघन हो रहा है। तो इन दो सेक्शन के विरुद्ध जो है वो याचिका दी गई है Supreme Court के तहत कि भैया आप इनको खत्म करिए, आप तो हमारी प्राइवेसी का उल्लंघन कर रहे हो यहाँ पर। अब यहाँ पर थोड़ा बहुत आप लोगों को बता दें कि इंटर मैरिज जो है वो दो अलग अलग धर्मों के बीच में शादी करने के लिए यहाँ पर इस कानून के तहत आप शादी कर सकते हैं, मतलब कि जो भी शादी करना चाहते हैं वो इस मैरिज, इस एक्ट के तहत शादी होता है दो धर्मों के बीच में। अब इस एक्ट में यानी SMA में क्या हो रहा है कि कुछ यहाँ पर इश्यूज हैं उनको बताते हैं आपको। देखिए यहाँ पर कहा यह जाता है कि जब कोई इंटरफेथ मैरिज होती है, जो दो धर्मों के जो लोग शादी करते हैं, तो वहां पर ज्यादातर क्या होती है, महिलाएं जो होती है ना, महिलाओं का धर्म परिवर्तन होता ही होता है भाई, उनका जबरन धर्म परिवर्तन किया जाता है, ज्यादातर महिलाओं का किया जाता है। दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है वहां पर तो यह कहा गया है कि आप गैर मुस्लिम से शादी कर ही नहीं सकते, अगर गैर मुस्लिम से शादी करनी है तो धर्म परिवर्तन ही एकमात्र तरीका है। यहाँ पर हिंदू धर्म में यह कहा गया है कि आपको तो एक ही विवाह की अनुमति है, आपको तो एक ही विवाह की अनुमति है, तो अगर आप दूसरा <laughs> विवाह करना चाह रहे हैं, दूसरी शादी करना चाहते हैं, तो अपनाओगे क्या? आप दूसरा धर्म कन्वर्ट करने की कोशिश करोगे, अपने आप का अपना धर्म कन्वर्ट करोगे, तो दूसरा रास्ता अपनाते हैं। अब यहां पर एक तीसरा मुद्दा यह भी उठ के आता है कि दो धर्मों के लोगों ने आपस में शादी की है तो उनकी जाति क्या होगी, वो कास्ट क्या होगी, इसका निर्धारण ही नहीं हो पाता। और भारत में जो ये विशेष विवाह अधिनियम 1954 है, जो भारत में जो आप समाज देखते हो ना, काफी ज्यादा एक अभी फिलहाल बैकवर्डनेस सोसाइटी है, तो उसके अकॉर्डिंग नहीं है। वहां पर काफी सारे जो लोग हैं वो यही चाहते हैं कि हमारे धर्म में शादी हो, तो आप वहां पर एक बहुत ज्यादा प्रभाव डाल रहा है ये चीज। अब यहां पर क्या है, एक हाई कोर्ट के अंदर एक आर्टिकल है, आर्टिकल 226, जहां पर इस इंटरफेथ मैरिज एक्ट को खत्म करने के लिए, इसको रद्द करने के लिए वहां पर एक डिबेट चल रही है, डिबेट चल रही है इसके ऊपर ऑलरेडी आर्टिकल 26 के तहत। देखिए आर्टिकल 26 क्या है, 226 क्या है, हाई कोर्ट को कुछ रिट जारी करने की पावर देता है, और उस रिट में पावर ये है कि जो हाई कोर्ट के अंदर इसके ऊपर बहस चल रही है कि आप इसको रद्द कर दीजिए। खैर ये विषय है इसके। अब यहां पर समझिए कि दिक्कत क्या आ रही है, ये जो कह रहे हैं, देखिए सेक्शन आपने 6 पढ़ा और सेक्शन आपने 7 पढ़ा, तो इन दोनों सेक्शन में जैसे 6 तो कह रहा है कि भाई आप एक पोस्टर लगा दीजिए ऑफिस के अंदर कि भाई दो व्यक्तियों की इनकी इनकी शादी होने वाली है, ये इस धर्म से रिलेटेड है, बी जो है वो उस धर्म से रिलेटेड है, और सात सेक्शन 7 बोल रहा है कि अगर किसी को 30 दिन तक आपत्ति नहीं है तो इनकी शादी जो है वो मानी जाएगी। अब इससे दिक्कत क्या आई है, दिक्कत देखिए, अरे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो गया। मौलिक मौलिक अधिकारों का उल्लंघन कैसे? आर्टिकल 14, भैया आर्टिकल 14 देखिए, एक व्यक्ति अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग अगर विवाह करना चाह रहा है, आप उसके अंदर कानूनी हस्तक्षेप कर रहे हो तो उसका तो मौलिक अधिकार ही हो रहे हैं, कानून के समक्ष उसको समझा ही नहीं जा रहा। भाई आर्टिकल 14 क्या बोलता है, इक्वालिटी बिफोर लॉ, कि भैया हर कोई जो है वो कानून के समक्ष समान है, लेकिन यहाँ पर तो आप कानून उसके बीच में लेके आ रहे हो अगर वो शादी करना चाह रहा है। दूसरी चीज ये है, आर्टिकल 19 क्या है, अगर आप देखें स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है यहाँ पर। भाई आपको क्या है, आपका एक्सप्रेशन, आप विचार व्यक्त कर सकते हो, आपकी इच्छा है, आप व्यक्तिगत स्वतंत्र है आप कुछ भी काम करने के लिए।
तो वहां पर आपको मतलब इसी का भी तो उल्लंघन किया जा रहा है आर्टिकल 19 का। फिर दूसरी बात यह है कि हमारे संविधान में धर्म की स्वतंत्रता और जीने का अधिकार, भाई आर्टिकल 25 तो धर्म की स्वतंत्रता देते हैं, आर्टिकल 21 जीने का अधिकार देता है। आप इन दोनों का उल्लंघन कर रहे हो क्योंकि आप जीने ही नहीं दे रहे हो ना। आप तो भैया हमारी जो दो, दो, दो धर्मों के जो लोगों ने शादी की है, आप उनके बीच में आकर उनको अलग कर रहे हो, तो उनके जीने का अधिकार, उनके धर्म मानने का अधिकार, उनका उल्लंघन कर दिया आपने। अच्छा, ये क्या कह रहे हैं कि धर्म निरपेक्षता के विरुद्ध भी है। देखिए भारत क्या है, एक सेक्युलर कंट्री है। भारत के संविधान में आर्टिकल 25 क्या करता है कि आप अपने पसंद के धर्म का पालन कर सकते हैं, आप उसका पालन कर सकते हैं, आप पूजा कर सकते हैं, उसके प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। वहां पर अगर आप, इसलिए भारत में क्या है कि अंतर धार्मिक विवाहों की अनुमति है। भाई आप इसी के अकॉर्डिंग तो कर रहे हैं ना कि भाई अगला व्यक्ति, कोई व्यक्ति दूसरे धर्म को कन्वर्ट करके शादी करना चाह रहा है, तो वो तो एक आर्टिकल खुद उसको इस चीज की मतलब क्या कह रहा है कि उसको छूट देते हैं, ये आर्टिकल उसको पावर देता है कि आप कर सकते हैं। क्लियर। अब सर्वोच्च न्यायालयों के साथ देखिए, अभी यहां पर जैसे आर्टिकल जैसे आपने पढ़ा 25, 21, 19, 14, ये जो आर्टिकल आपने पढ़े, अब यहां पर एक चीज देखिए, ये आर्टिकल किसने दी, ये पावर कौन जो है वो संविधान दे रहा है। अब ये आपने सेक्शन पढ़ा SMA special marriage act का सेक्शन 6 और सेक्शन 7 पढ़ा, ये देखिए इन दोनों में टकराव देखिए क्या हो रहा है। सेक्शन 6 और सेक्शन 7 ये दोनों जो हैं वो इनका उल्लंघन कर रहे हैं नहीं कर रहे। अरे सेक्शन 7 और सेक्शन 6 तो कह रहे हैं कि एक पोस्टर लगा दीजिए ना, वो आप निजता के अधिकार का उल्लंघन कर डाला आपने लोगों का। तो, तो यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय ने अभी एक केस हुआ था हाई कोर्ट में, ठीक है, 2018 में, सफीन जहान बनाम अशोक के एम। इसमें क्या था, आर्टिकल 21 में, आर्टिकल 21 के भाग में अपना एक पसंद के व्यक्ति से आप विवाह कर सकते हैं, इस अधिकार को बरकरार रखा गया था। अभी अभी आप बोल रहे हैं, देखिए Supreme Court खुद बोल रहा है कि आप आर्टिकल 21 के तहत अगर किसी से शादी करना चाहते हैं तो आपका अधिकार है, वो आप रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर इसका सेक्शन 6 और सेक्शन 7 देखिए उसका उल्लंघन कर रहे हैं। ठीक, Supreme Court ने संविधान के प्रत्येक व्यक्ति की जीवन शैली या विश्वास का पालन करने की क्षमता को सुरक्षित करता है, मतलब कि Supreme Court की गारंटी बनती है कि आप उनके फंडामेंटल राइट्स की रक्षा करिए, और वो करता भी है। अब इसलिए व्यक्ति अपनी पसंद का अगर विवाह कर रहा है तो वो आर्टिकल 21 का ही तो एक हिस्सा हुआ। क्लियर है यहाँ पर। अब यहाँ पर एक बड़ा इंपॉर्टेंट है, 2017 में K.S. Puttaswamy केस हुआ था, right to right to privacy, मतलब प्राइवेसी का एक अधिकार। तो प्राइवेसी के अधिकार के अंदर ही माना गया था अगर कोई व्यक्ति किसी से शादी करना चाहता है तो वो उसका अधिकार है, वो निजता का अधिकार है, वो अपनी मर्जी से अपना जीवन जिसके साथ जीना चाहता है, तो ये संविधान जो है वो उसको ये अधिकार देता है। आप इतने सारे अधिकार है, देखिए एक तरफ कानून बोल रहा है कि आप एक पोस्टर लगा दीजिए और वहां पर बताइए लोगों को कि भैया किन किन का विवाह हो रहा है, तो आप निजता का उल्लंघन तो वहीं कर डाला। तो यहाँ पर तो कानून में ही विभिन्नता चल रही है। एक दूसरी यहाँ पर बोली जाती है कि पितृसत्तात्मक पेट्रियार्कल सोसाइटी कहा कहा जा रहा है। देखिए हमारे जहाँ वहाँ देखा जा रहा है कि जिसमें महिलाओं को माता पिता एवं सामुदायिक नियंत्रण में रखा जाता है कि महिला जो है वो अपने जो डिसीजन है वो नहीं ले पाती है शादी से रिलेटेड, उसको अपने माता-पिता या फिर सोसाइटी के दबाव में आकर निर्णय लेने पड़ते हैं। अगर उस सोसाइटी या माता-पिता ने अगर निर्णयों को खारिज कर दिया है, उसकी, उसकी कोई इच्छा है उसको स्वीकार नहीं किया है, तो उसको मानना पड़ता है महिला को। क्लियर यहाँ पे? अब आगे की राह क्या है, देखिए कहा यह जा रहा है कि आप इस 1954 को रद्द मत करिए, इसके मतलब कि जैसे विश-, अ, एक इशू जैसे चल रहा है, डिबेट जो चल रही है। दूसरी ये चीज़ है कि यहाँ पर प्रावधानों को मतलब आपको सही करना होगा ताकि आप, अ, किसी के जो राइट्स हैं उसका उल्लंघन ना हो। अब अधिकारों का शोषण नहीं होना चाहिए, एक तो ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए। अब यहाँ पर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि केवल विवाह के लिए आप धर्म परिवर्तन कर रहे हो, ये तो कहीं से भी बुद्धिमानी नहीं है ना। आपने सिर्फ, सिर्फ विवाह कर लिया, विवाह के लिए सिर्फ किसी वे-, किसी महिला से शादी करने के लिए आपने उसका धर्म परिवर्तन कर दिया या फिर खुद का धर्म परिवर्तन कर लिया, ये कहीं से भी बुद्धिमानी नहीं है। क्लियर यहाँ पे? तो ये तो था एक Special Marriage Act 1954। उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा क्या इससे रिलेटेड इशू चल रहे हैं, कुछ यहाँ पर अधिकार जो हैं, अ, जो, अ, कैसे टकराव हो रहे हैं जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। तो आपको इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ अगर चाहिए तो आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही साथ वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, थोड़ा बहुत हमारा भी सहारा हो जाएगा। सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching.